अमेठी में गल्ला वेफसाई से चाल लाग की लूट, कवंची की नोग पर गल्ला वेफसाई से बदमाशों ने लूटा चाल ला, 24 घंटे के भीतर हुई दूसरी बड़ी लूट, दूसरी लूट की घटना से अमेठी में मचा हड़कम, लूटेरों ने आख में मिर्च पाउ लाग रूपे लूट लिये, इस घटना को अंजाम देने के बाद सभी बाइक सवार बदमाश मौके से फरार हो गए, घटना की सुछना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची और बदमाशों की तलाश में जुट गई है, तो वही 24 घंटे में हुई लूट की दूसरी बड़ पीछे से अध्यात मोटर साइट और सभार लोगों ने उन पर हमला करके पैसा लूट लिये, सद्धित्ता की अधार पर कारवाई की अगरी दरसल ये पुरा मामला अमेठी कोत्वाली के भिटवा ब्लॉक के पास का है, जहां कल शाम करीब 6 बजे अमेठी कस्वे का रहने वाला गल्ला व्यापारी मिहर चैसवाल टिक्री में मौझूद राजेश मसाला फैक्ट्री से 4 लाक रुपे लेकर वापस अमेठी हा रहा था कि कुछ दूर पहुचने के बाद पीछे से दो पलसर बाइकों पर सवार चार बदमाश पहुचे और मिहर पर लाल मिर्च फेक दिया, जिसके बाद आयूज जैसवाल और मिहर जैसवाल बाइक से गिर गए, बाइक से गिरते ही बदमाश तमंचे के बल पर मिहर के बैग में रखचाल लाख रुपए लूट कर सुल्तान पूर की तरफ फरार हो गए बदमाशों की जानने के बाद दहशत में पीडित ने 112 पर फोन कर घटना की जानकारी दी जानकारी मिलते ही एक 112 के अलावा अमेठी कोदवाली पुलिस मौके पर पहुचे और बदमाशों की तलाश मे पुलिस को खुले आम चाहिए तो कहीं पहले बदमाशों ने चोरी की घटना को अंचान दिया तो कहीं अमेठी सांसर इसम्रती इरानी की मौजूदगी में बदमाशों ने पुलिस को खुले आम चुनावती दी जिसकी बचे से लोगों में अब दहशत का महाल बन गया है अब देखने वाली बात ये होगी कि अमेठी पुलिस मामले में कब तक खुलासा करके लोगों में सुरक्षा का विश्वास चगाती है अमेठी से ये खबर हमारे समवाद दाता महमत तौफीक के साथ सहयोगी अजे कुमार ने कबर की है राहत सेवा संस्थान सर्व मानव अधिकार मानवता के लिए पढ़ते कदम में आप भी अपना सहयोग करें सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकोन जरूर दबाएं और हाँ खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना ना भूलें